हेलो गाइस, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल ट्यूटर कॉलेज पर और मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट प्रियव्रत सिंह। तो दोस्तों, बहुत लोगों के कमेंट आ रहे हैं चैनल पर कि Hindi का जो Karyalayee Hindi आपका विषय है, जिसको आप Hindi Paper 2 में रखेंगे, उस Subject की वीडियोस बनाई है। तो आपके लिए दोस्तों वीडियो लेकर आया हूं जिसमें मैं आपके लिए समझाऊंगा आपका जो पेपर है Hindi का 16 तारीख को, उस पेपर के बारे में और Karyalayee Hindi की कुछ चीज़ों पर हम डिस्कस करूंगा। तो दोस्तों बहुत शॉर्ट में वीडियो रहेगा और हर एक चीज़ आपके Syllabus के अकॉर्डिंग रहेगी इस वीडियो में। देखिए, अगर आपने Syllabus नहीं देखा हुआ है तो उससे पहले आप Syllabus देख लीजिएगा, और अगर आपको Syllabus का वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। Syllabus है आपका, उस Syllabus में आपके लिए बताया हुआ है यूनिट वन में कि Karyalayee Hindi का स्वरूप कैसा होता है और उसके उद्देश्य क्या हैं। उसी बेसिस पर मैं ये वीडियो लेकर आया हूँ। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और इस तरह के आपके इंटरेस्टिंग वीडियोस चैनल पर मिलते रहेंगे। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों क्या दे रहे हैं आपके लिए यहाँ पर, आपके लिए यहाँ पर बता रहे हैं। सबसे पहले स्क्रीन पर आप जो देख रहे हैं हेडिंग देख लीजिए, हेडिंग देख लीजिए आप, Karyalayee Hindi का स्वरूप, उद्देश्य एवं क्षेत्र। तो क्या होती Karyalayee Hindi, हम उसको समझेंगे। तो देखिए, सबसे पहले आपको शुरुआत कैसे करनी है। 16 तारीख को जब आप पेपर देंगे तो आपको आंसर शीट में लिखना कैसा है वो बिल्कुल सेम टू सेम मैंने आपको लिख के तक बता दिया इस वीडियो में। तो लिखा हुआ है कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। बिल्कुल सही बात है, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है और भाषा समाज के सदस्यों के बीच संपर्क व संवाद का माध्यम बनती है। ये बात भी बिल्कुल सच है कि जो भाषा होती है वो समाज के सदस्यों के बीच में, समाज के सदस्य मतलब जैसे हम हैं, आप लोग हैं, सब फैमिली मेम्बर्स हैं, कुछ दोस्त हो सकते हैं, कुछ क्लासमेट्स हो सकते हैं, आप कॉलेज जाते हैं, हॉस्पिटल्स होती हैं, तो ये सब क्या है, सोसाइटी का पार्ट हैं, गवर्नमेंट होती है। तो समाज के सदस्यों के बीच में जो भाषा होती है ये संपर्क व संवाद का कार्य करती है। हम यह बोल सकते हैं यहाँ पर दोस्तों कि भाषा के बिना समाज में डिस्कशन नहीं हो पाएगा। तो आप सोच सकते हो कि हम उस ज़माने में पहुँच जाएंगे यार जहाँ पर जिस समय आदि मानव होते थे तो वो किसी भाषा को नहीं जानते थे और वो हर चीज़ का जो है एक्सप्रेशन देकर, हर चीज़ के बारे में एक्सप्रेशन देकर बात करते थे और कुछ तरह से वो डिज़ाइन पेंटिंग्स वगैरह बनाते थे दीवारों पर, उस समय जो पत्थर की गुफाएं थी उन पर, और चीज़ों को बताते थे। और उसी के बिहाफ में, उसी के बेसिस पर आपको आज भीमबेटका में जो गुफाएं मिलती हैं देखने को, वो उसी समय की हैं। तो आप सोचिए, आप ज़रा थिंक करिए इस बात के लिए कि अगर भाषा नहीं होती तो कितनी समस्या खड़ी हो सकती थी। अगर भाषा नहीं होती दोस्तों तो शायद मैं भी आपके साथ डिस्कशन नहीं कर रहा होता। तो बिना भाषा के किसी भी समाज का अस्तित्व संभव नहीं है, मैं आपको ये बात बता रहा था और ये बात यहाँ पर भी दोस्तों लिखी हुई है, तो इस बात को आप बिल्कुल क्लियर कर लीजिएगा। आगे बता रहे हैं आपके लिए, उन्होंने एग्जाम्पल देख कितना अच्छा दिया हुआ है कि जिस प्रकार मनुष्य को खाने के लिए खाना चाहिए यानी कि अन्न चाहिए, पीने के लिए पानी चाहिए, पहनने के लिए कपड़ा चाहिए, उसी तरह से हर व्यक्ति को आपस में एक संपर्क बनाने के लिए किसी न किसी भाषा की आवश्यकता होती है। हम ये नहीं कहेंगे कि Hindi से ही काम चलता है और ही भाषाओं से काम चलता है, लेकिन शुरुआत कैसे हुई? शुरुआत संस्कृत के बाद तो Hindi से ही हुई।
तो दोस्तों ये यहाँ पर आपके लिए बता रहे हैं। आगे देखते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ में, समय के साथ भाषा में निरंतर परिवर्तन भी होते रहे हैं। तो आप किसी भाषा की बात कर लीजिए, समय के साथ हर एक भाषा में कुछ ना कुछ बदलाव, कुछ ना कुछ परिवर्तन हुआ है और भाषा का महत्व भी लगातार बढ़ रहा है। तो बिल्कुल सच बात है, पहले आप देखते थे कि किस तरह से एक ही भाषा होती थी और उसी भाषा को सब लोग बोलते थे। दूसरा कारण ये भी था दोस्तों कि पहले आप भाषा को समझने के लिए केवल किताब के थ्रू समझ सकते और आपके पास और कोई सोर्स नहीं था। लेकिन समय के साथ न्यूज़पेपर्स आ गए, न्यूज़पेपर्स के अलावा आप देखते हैं कि आज पूरा डिजिटल कंटेंट आ गया। आज ऑनलाइन बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स आ गए हैं जिसके थ्रू आप, मोबाइल आ गया है जिसके थ्रू आप चीज़ों को पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। तो एक भाषा जो है ये लगातार इसका महत्व बढ़ रहा है, क्योंकि जनसंख्या बढ़ रही है तो भाषा भी बढ़ रही है ऑटोमेटिक। समाज के लोगों के बीच संवाद संप्रेषण में भाषा का कार्य प्राथमिक है। तो दोस्तों बता रहे हैं यहाँ पर आपके लिए कि जो समाज के लोग हैं उनके बीच में संवाद मतलब बातचीत करने के लिए, संप्रेषण मतलब बातचीत करने के लिए भाषा का कार्य प्राथमिक है। तो भाषा का पहला कार्य यही है संवाद और संप्रेषण करना। किंतु लेकिन आपको एक कंडीशन दे रहे हैं कि भाषा समाज की एक सीधी रेखा में चलने वाली इकाई नहीं है। तो क्या बता रहे हैं आपको कि ये सारी चीज़ें हम डिस्कस की, लेकिन इसके अलावा जो भाषा है वो समाज में एक सीधी रेखा की तरह काम नहीं करती कि जैसा लोग बोल रहे हैं वैसा उसको बोलते जाएंगे। समय के साथ इसमें कुछ ना कुछ बदलाव होते रहते हैं और वही आपके लिए हम बता रहे थे यहाँ पर। भाषा में विभिन्न भाषाओं में संवाद होता है। तो भारत में विभिन्न भाषाओं में संवाद होता है। विभिन्न भाषाओं में संवाद इन द सेंस कि आप जानते हैं कि हमारा जो भारतीय संविधान है उसमें 22 भाषाओं के लिए रिकॉग्नाइज़ किया गया है। मतलब 22 भाषाएं भारतीय संविधान की ऑफिशियल लैंग्वेज हैं। तो इसके अलावा और भी ऐसी कई भाषाएं जो क्षेत्रीय बोलियां हैं जो पहाड़ी इलाकों में बोली जाती हैं, मध्य प्रदेश में ना जाने कितनी ऐसी भाषाएं, हर एक जाति हर एक धर्म की भाषा में कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत अंतर देखा जाता है। तो विभिन्न भाषाओं में संवाद होता है, इसलिए आपको ये लाइन दे रहे हैं। और हर एक भाषा की अपनी एक यात्रा रही है। मतलब जैसे आप लोग जानते हैं कि शुरू में अगर उर्दू की मैं बात करूं तो अरबी भाषा हुआ करती थी, फ़ारसी होती थी, आगे जाके वो उर्दू बन गई। ऐसी अगर हम Hindi की बात करें तो संस्कृत भाषा होती थी, आर्य जो भाषाएँ बोलते थे, स्क्रिप्ट होती थी ब्राह्मी लिपि, ये सब चीज़ें धीरे धीरे समय में बदलती चली गईं। भारतीय समाज की संपर्क भाषा Hindi ने अब लंबी यात्रा करते हुए वैदिक संस्कृत से, यानी कि पहले के समय में मैंने आपको आइडिया भारत का वीडियो डाला उसमें बताया था कि वैदिक संस्कृत चलती थी, उससे शुरुआत होकर आधुनिक Hindi का स्वरूप बदल गया है। यह एक सामाजिक क्रिया का आधार है। तो Hindi जो है एक सामाजिक क्रिया का भी आधार है, क्योंकि कोई भाषा हो दोस्तों, हर एक देश की भाषा अपने अपने समाज के लिए इम्पोर्टेंट होती है।
समाज अपने विकास के साथ साथ निरंतर भाषाओं का भी विकास करता रहता है। ये बात बिल्कुल सच है, क्योंकि जैसे जैसे समाज में डेवलपमेंट होता है वैसे वैसे नई तरह के लोग आते जाते हैं। आप अपने आसपास भी देखते होंगे कि कई तरह के लोग आपके आसपास मिलते हैं। हैं एक ही सोसाइटी के लोग हो सकते हैं कि कॉलोनी के लोग हों, लेकिन कोई मराठी बोलने वाला हो सकता है, हमारे देश में कोई गुजराती वाला हो सकता है, कोई उर्दू बोल रहा होगा, कोई इंग्लिश बोल रहा होगा। तो हम ये कह सकते हैं कि कोई भी समाज हो, इसमें अलग अलग भाषाओं के लोग रहते हैं, इसलिए समाज में भाषा का विकास निरंतर होता रहा है। समाज में होने वाले परिवर्तन की तरह ही उसकी यानी कि समाज की अपनी भाषा में भी कभी स्थिरता नहीं रही है। तो जैसे दोस्तों एक समाज में परिवर्तन होता रहता है, आप देखते हैं कि पहले जहाँ मकान थे आज वहाँ शहर बन गए हैं, और जहाँ पहले शहर थे आज वहाँ पर मल्टी बन चुकी हैं, वहाँ पर आप बोल सकते हैं कि मेट्रो शहर बन चुके हैं। तो सिमिलरली दोस्त उसी तरह से भाषा जो है उसमें भी कभी स्थिरता नहीं रही है। स्थिरता से मतलब कि भाषा भी कभी एक सी नहीं रही हुई है, उसमें समय के साथ बदलाव हो जाते हैं। आप Hindi भाषा को ही देख लो दोस्तों, इतनी तरह से Hindi भाषा को बोलने वाले लोग हैं कि थोड़ा थोड़ा हमको अंतर दिखेगा। आप अगर भोपाल के आसपास के इलाकों के हैं तो आपके लिए नॉर्मल Hindi देखने को मिलेगी, सुनने को मिलेगी। आप अगर मालवा तरफ चले जाते हैं, यानी कि आप उज्जैन तरफ जाते हैं, आप राजगढ़ तरफ जाते हैं, तो वहाँ थोड़ा सा Hindi में आपको कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा। सिमिलरली आप सागर चले जाइए तो वहाँ पर आपके लिए सागर की जो भाषा है थोड़ी सी आपको अलग मिलेगी। इसके अलावा आप बुंदेलखंड में चले जाइए, आप रीवा प्रदेश में चले जाइए, तो मतलब मैं ये बोल सकता हूँ दोस्तों कि हर एक क्षेत्र के हिसाब से भाषा में बदलाव आता रहता है। इस वजह से कभी भी स्थिरता इस भाषा को, Hindi भाषा को नहीं मिली हुई है। Hindi की उपयोगिता के आधार पर हम Hindi भाषा को विभिन्न भागों में बांट सकते हैं। और दोस्तों Hindi भाषा को हम उसकी उपयोग के आधार पर बांट सकते हैं, और यही आपके लिए समझना है यहाँ पर, क्योंकि आप जो पेपर देने जा रहे हैं वो Karyalayee Hindi का पेपर देने जा रहे हैं, तो आपको चीज़ें पता होनी चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये मैंने कुछ इसके बारे में लिखा हुआ है, तो बता रहे हैं कि जैसे एक आप Hindi बोल सकते हो कि एक Hindi होती है साहित्यिक Hindi, जिसमें साहित्य को पढ़ा जाता है। जैसे आप देखते होंगे कि जिन लोगों का का मेजर पेपर रहा होगा उनके लिए Hindi साहित्य होता है, तो उसमें भाषा बहुत ज़्यादा टफ होती है। बहुत सारे गीतकार, बहुत सारे रचयिता, बहुत सारे कहानीकारों के बारे में हम पढ़ते हैं, छायावादी कवि होते हैं, इस तरह की सारी चीज़ें बताई जाती हैं। तो ये साहित्यिक Hindi होती है। ये आमतौर पर हम अपने बोलचाल की भाषा में यूज़ नहीं करते, क्योंकि आप समझ सकते हो अगर साहित्यिक Hindi का आप बोलचाल की भाषा में यूज़ कर लोगे तो भाई बहुत कन्फ्यूज़न रहेगा लोगों के लिए। तो इस तो ये चीज़ें आप समझ सकते हैं। Karyalayee Hindi मतलब दोस्तों जो ऐसी भाषा, Hindi भाषा जो कार्यालय में यूज़ होती है, मतलब कोई भी गवर्नमेंट ऑफिस हैं, कोई भी प्राइवेट ऑफिसेज हैं, तो इस तरह से चलता है। Karyalayee Hindi में जो भी डॉक्यूमेंट होते हैं वो उसी भाषा में आते हैं जो भाषा उस कार्यालय में चलती है। मतलब इतने भागों में आप Hindi को बांट सकते हो। वैज्ञानिक और तकनीकी Hindi, सामाजिक Hindi, विधिपरक Hindi. तो दोस्तों आपको क्लियर हो रहा होगा कि इस तरह से आप Hindi को बांट सकते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही, बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊँगा। तब तक के लिए देखते रहिए हमारा चैनल ट्यूटर पॉलिश। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।